कारकिसान सात्यों स्वागते आप सभी का मंडी बाजार बाव अपडेट यूटूब चेनल पर आज हम बात करेंगे आपर सोयवीन तेजी मंदी रिपोर्ट के बारे में सोयवीन के बाव में लगातार हमें गिरावट के से देखने को मिल रही है तो चलिए जान लेते हैं सोयवीन तेजी मंदी रिपोर्ट के बारे में विबिन कारणों से गेरेलू तता वेस्विक बाजार में खाद तेल की केमतों पर आगे भी दबाव बरकरार रहने की संबावनाए हैं सोयवीन सोय तेल का बाव गटकर नीचे आता जा रहा है मलेशिया तता इंडोनेशिया में पाम तेल का भाव गिरता जा रहा है जबकि निर्यात प्रदर्शन उम्मीद के अनुरूप नहीं है यह सोहबीन के भाव को लेकर मंडियों में कास बदलाओं में देखने को नहीं मिल रहा है ऐसे में सोहबीन भाव पर एक नजर डाले तो निमच मंडि में सोहबीन का दाम 4,000 रुपे से लेकर 1190 रुपे प्रतिकोंटल तक देखने को मिल रहा है मद सोर मंडि में सोहबीन का दाम 4700 रुपे से लेकर 1170 रुपे प्रतिकोंटल तक देखने को मिल रहा है इंदोर मंडी में सोयवीन का दाम 28,000 रुपे से लेकर 5,900 रुपे प्रतिकोंटल तक देखने को मिल रहा है सोयवीन प्लांटों की बात करें किसान साथी हो तो धानू का नीमच में 560 रुपे प्रतिकोंटल तक हमें सोया का दाम देखने को मिला है गोयल कोटा की बात करे तो एकाउन सो रुपे प्रतिकोंटल तक देखने को मिलाए मेस सोलवेक्स निमच की बात करे तो एकाउन सो पचास रुपे प्रतिकोंटल तक देखने को मिलाए अंतराश्टे इस तर पर भी सोहेविन की डिमांड कम देखने को मिल रही है इसलिए आगे 2070 के बाव 5,000 रुपे से लेकर 5300 रुपे प्रतिक्योंटल के बीच में देखने को मिल सकते हैं इससे ज़्यादा की उम्मीद अभी हमें देखने को नहीं मिल रही है अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें मिलते पिनेश्ट वीडियो में जे जवान जे किसान जे हिंद वंदे मात्रम